हेलो फ्रेंड्स, राम राम। सबसे पहले करेंगे हम वार्म अप। वार्म अप में कमर को रोटेट करना है। मैं इसे सिर्फ एक ही साइड कर रही हूँ, आप इसे दोनों तरफ भी करेंगे क्योंकि वीडियो बहुत लंबी हो जाती है, इसलिए सिर्फ एक साइड करा है। इसके बाद करेंगे हम साइड बेंड। साइड बेंड में एक हाथ को कान के पास से ले जाकर सीधे रखना है। इसी तरह से दूसरी साइड भी करेंगे। दोस्तों, वार्म अप करना बहुत जरूरी है। यदि exercise के पहले वार्म अप नहीं किया तो बॉडी गर्म नहीं होगी और इतना फायदा हमें नहीं मिलेगा exercise का। तो चलिए उठाते हैं हम पैरों को और टच करने की कोशिश करेंगे ऊपर तक। धीरे-धीरे से ही शुरुआत करनी है। दोस्तों, जब भी हम exercise करते हैं हमें जल्दबाजी बिल्कुल नहीं करनी है, आराम से करना है, क्योंकि जब शुरुआत में करते हैं तो शरीर एकदम कड़क रहता है और इतने अच्छे से नहीं हो पाता। अब हम कर रहे हैं क्रॉस टच। आप देख ही रहे हैं, इस तरह से हमारी बॉडी गर्म होगी और हम exercise के लिए तैयार हो जाएंगे। इस तरह से हाथों को टच करते हुए कोहनी से पहले क्लॉकवाइज फिर एंटी क्लॉकवाइज करेंगे। अब दोस्तों हम करेंगे साइड बेंड। पैरों में शोल्डर जितना गैप रहेगा और स्लाइड करते हुए दोनों तरफ नीचे जाना है। दोस्तों, यदि हम रोजाना 10 मिनट यह exercise करते हैं तो हमारे पेट से जो चर्बी है वो बहुत जल्दी गायब हो जाती है। आप देखना in exercise में पेट पर कितना जोर पड़ता है। नेक को रोटेट करते समय ध्यान रखना है कि बहुत आहिस्ता आहिस्ता करनी है, क्योंकि गर्दन की जितनी भी exercise होती है यदि झटके के साथ करी जाएगी तो फायदे की जगह नुकसान हो जाएगा और झटका लगने का डर रहता है। नेक को साइड में अप डाउन करेंगे। इसके बाद दोस्तों हम शुरू करते हैं exercise. सबसे पहले हम करेंगे लेग ड्रॉप्स। पोजीशन लेनी है, आराम से एकदम फ्री होके हम exercise करेंगे। कोई टेंशन नहीं लेना है, कोई लोड नहीं लेना है, पैरों को जमीन के टच नहीं करना है। ये देखिए इस तरह से डाउन अप डाउन अप। दोस्तों, जब आप ये exercise करोगे तब आपको पता चलेगा कि इसका अपने पेट पर कितना ज्यादा असर होता है। सही से ये exercise हो भी नहीं पाती है और हमारे जो पेट में है थोड़ा ऐंठन सी आने लगती है, लगता है कि हम कुछ exercise कर रहे हैं, क्योंकि बहुत मुश्किल है। जब आप करोगे तब आपको खुद को पता चलेगा। तो जो भी exercise है ये आपके belly fat को बहुत जल्दी कम करेंगी, लेकिन आपको करना रेगुलर है, रेगुलर करना है, खाली पेट करना है।
और अपना माइंड सेट करना है कि हमें अपना belly fat कम करना है। कोई भी काम जब तक पूरा नहीं होता जब तक कि अपन अपना माइंड सेट नहीं करते हैं। यदि अपन ने माइंड सेट कर लिया कि हमें करना है तो करना ही है, चाहे उसके लिए हम कैसे भी टाइम निकालें। यदि सुबह जल्दी टाइम नहीं मिलता है तो थोड़ा घर के काम से फ्री होकर, जो लेडीज लोग हैं उन्हें घर का काम बहुत रहता है, उसके बाद करिए और इसके बाद एकदम रिलैक्स हो जाइए। दूसरी exercise है रिवर्स क्रंच। पोजीशन लेंगे, इसके बाद पाँव को धीरे धीरे अप डाउन करना है। तो दोस्तों मेरी जितनी भी exercise होती हैं पूरी बॉडी के लिए होती हैं, इसमें अपनी पूरी बॉडी की exercise आ जाती है। परंतु ये जो वीडियो मैंने बनाई है ये सिर्फ belly fat के लिए स्पेशल है। और आप देखेंगे जब भी आप ये exercise करेंगे अपने पेट पर कितना ज़्यादा असर होता है। बस इसी तरह से धीरे धीरे महीने भर के अंदर आपको लगने लगेगा कि आपका जो belly fat है वो कम हो गया। रिलैक्स हो जाएंगे। जब भी रिलैक्स करेंगे एकदम बॉडी को ढीला छोड़ देंगे। इसके बाद तीसरी exercise आती है नी टक क्रंच। इसके लिए पोजीशन ले लेंगे, दोनों हाथों का सहारा लेकर बैठना है और पाँव को आगे की तरफ पुश करना है। आराम से करिए। यदि आपसे नहीं हो पाता है तो दीवार का सहारा ले लेंगे, लेकिन करनी हमें प्रॉपर ढंग से है, चाहे कम काउंटिंग के साथ करिए लेकिन पूरी करिए। थोड़ा रिलैक्स हो जाएंगे। इसके बाद अगली exercise है, हम एक डब्बा ले लेंगे और करेंगे हम रशियन ट्विस्ट। पोजीशन ले लीजिए, वन टू वन टू। बस इसी काउंटिंग के साथ हमें करते जाना है। आप देखेंगे अपने हिप्स और बेली पर कितना ज़्यादा असर पड़ता है। ये सब करते करते दोस्तों आपके स्वेटिंग होने लगेगी। एक साफ कपड़ा अपने पास रखिए ताकि स्वेटिंग क्लीन कर सकें और तैयार हो जाएंगे अगली exercise के लिए। अगली exercise करेंगे रीच थ्रो। इसके लिए पोजीशन ले लेंगे, दोनों हाथों को मिला लेंगे और गर्दन को उठाकर आगे की तरफ लाना है। जितना हो सके उतना करना है। पहले हम इस तरह से करेंगे। आपको इसमें पेशेंस रखना होगा, आहिस्ता आहिस्ता करनी है exercise, एकदम हड़बड़ाहट के साथ बिल्कुल नहीं करनी है और परेशान होने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। अब हम दोनों पैरों को उठा लेंगे और पैरों के टो को टच करने की करेंगे। इससे हमें थोड़ा अच्छे से हो पाएगा। ये देखिए, वन टू वन टू, इसी काउंटिंग के साथ आप करते जाएंगे, आपकी exercise पूरी होती जाएगी। दस मिनट कोई ज़्यादा नहीं है दोस्तों, अपने लिए निकालना बहुत ज़रूरी है। अगली exercise के लिए हम पहले थोड़ा रिलैक्स हो लेंगे, बॉडी को एकदम ढीला छोड़ देंगे ताकि शरीर को आराम मिले और exercise करेंगे हील टच। पोजीशन ले लेंगे, दोनों साइड से दोनों हाथों से हील को टच करना है। चलिए स्टार्ट करते हैं। One two one two one two. बस इसी तरह से दोस्तों, ये सिंपल सी exercise है। आपको यदि ज़्यादा टफ लगती है तो आप सिंपल वाली से शुरुआत कर सकते हैं, फिर धीरे धीरे टफ की ओर आएंगे। लेकिन मुझे नहीं लगता कि इसमें से कोई भी प्लेंक को छोड़कर कोई भी exercise बहुत ज़्यादा टफ होगी। बॉडी को रिलैक्स छोड़ देंगे। बीच बीच में शरीर को आराम देना बहुत ज़रूरी है, ताकि जो अगली exercise है उसमें हम पूरी एनर्जी के साथ exercise कर सकें। अगली exercise है सिंगल लेग जैक नीप। इसमें एक पैर को उठाकर अपोजिट साइड वाले हाथ से टो को टच करना है। वन टू वन टू। इसमें जितना हो सके अपने शरीर को भी ऊपर उठाना है, हाथों से टो को टच करना है और पैरों को एकदम सीधे रखना है। तो बस फ्रेंड्स, इस तरह से अपन रोजाना 10 मिनट निकालेंगे इस exercise के लिए तो आप महीने भर में देखना आपका belly fat कम हो जाएगा। और आप मेरी दूसरी वीडियो भी देख सकते हैं जिसमें मैंने 30 मिनट का डांस workout डाल रखा है। यदि आप करना चाहते हैं तो सुबह खाली पेट वो डांस workout करें, आपको बहुत फायदा मिलेगा। इस तरह से जो भी मेरी exercise है उसमें अपने हाथ की, पैर की और पेट की, थाई की, सभी की exercise आ जाती है। रिलैक्स हो जाएंगे, बॉडी को एकदम रिलैक्स छोड़ दीजिए। जब भी हम रिलैक्स करेंगे बिल्कुल मन में कोई भी विचार नहीं आने चाहिए, क्योंकि सुबह का टाइम अपना टाइम है, इसे अपने को, अपने शरीर को देना है। अब अगली exercise करेंगे हम प्लैंक। ये थोड़ी टफ है लेकिन कोशिश के बाद आ जाएगी। यदि शुरुआत में नहीं होता है तो आप बीच-बीच में घुटनों को नीचे रखते रहें और फिर वापस ऊपर करते रहें। शुरुआत में आप 10 सेकंड, 20 सेकंड, 30 सेकंड इस तरह से कर सकते हैं, लेकिन इससे पूरी बॉडी में हमारे जो स्ट्रेंथ आती है दोस्तों, वो पूरा दिन बना देती है। आप करके देखना एक बार, क्योंकि जो काम अपन करते हैं तभी हमें उसका अनुभव होता है। और इसके बाद एकदम बॉडी को रिलैक्स छोड़ देंगे, उल्टे लेट जाएंगे, कोई टेंशन नहीं, मन में कोई विचार नहीं आना चाहिए, बस जैसे तो अपन सो गए हैं, बस इस तरह से अपने को करना है। आप देखेंगे कितना जल्दी फायदा होता है आपको। अब हम करेंगे स्ट्रेचिंग। स्ट्रेचिंग के लिए पैर को उठाकर रोटेट करना है, दोनों साइड में करना है, दोनों पैरों को। इस तरह से स्ट्रेचिंग से जो भी मसल्स हमारी इधर उधर हो गई है, थकान होती है, वो नहीं होगी हमारे शरीर में। इसके बाद पैर को उठाकर इस पोजीशन में आना है। यदि आपसे नहीं होता है तो आप दोनों हाथों से पैरों को पकड़ लीजिए, बस दोनों पैरों से कर लेंगे इस तरह से। स्ट्रेचिंग जरूर करिएगा दोस्तों, चाहे आप कोई भी exercise करें। वार्म अप, फिर exercise, फिर स्ट्रेचिंग। इसके बाद पैरों को मोड़कर पीछे की तरफ ले जाना है। यदि आपका बैलेंस नहीं बनता है तो हाथों को इस तरह से कर लीजिए या फिर एक हाथ से दीवार को पकड़ लीजिए। दूसरे पांव से भी करेंगे। बस इस तरह से सिंपल सिंपल सी स्ट्रेचिंग है, आप कर लीजिए, आपको थकान बिल्कुल भी नहीं होगी। दोनों पैरों में गैप करेंगे और आगे की तरफ बेंड होना है। कमर एकदम सीधी रहेगी। आपको यदि इस तरह से समझ में नहीं आता है तो आप इस पोजीशन को इस तरह से देखिए और कमर को एकदम सीधी रखना है, फिर सामने की तरफ देखना है। इसके बाद धीरे से अप करना है और स्ट्रेट हो जाएंगे। अब हम करेंगे दोनों हाथों को लॉक करके स्विंग, वन टू थ्री फोर फाइव। बस इस तरह से बॉडी को रिलैक्स छोड़ दीजिए। दोस्तों यदि वीडियो आपको पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक कीजिए और नए हैं तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। ओके दोस्तों, बाय बाय।